शारोखान ने यश्चोप्रा से ये वादा किया है कि वो यश्ची की रोमांटिक फिल्म की शूटिंग अगले साल जैनियूरी से शुरू करेंगे वो फिलहाल अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंट करना चाहते हैं क्योंकि रावान के टाइरिंग प्रोमोशनल टूर की वजहे से वो बहुत बिजी रहे और वो अपनी फैमिली को टाइम नहीं दे पाए सुनाक्षी सिन्हा बहुत जल्द रणवीर सिंग के साथ लुटेरा की शूटिंग करने वाली हैं साथ ही वो रावडी राठोर, जोकर और दबंग टू की शूटिंग में बिजी हो जाएगी लेकिन इसके बावजूद सुनाक्षी चाहती है कि वो डाठ शत्रुगन सिन्हा के साथ उनकी होम प्रड़क्शन फिल्म में काम करें लेकिन सुनाक्षी के चॉक ब्लॉक स्किडूल के चलते ऐसा होना थोड़ा मुश्किल लग रहा है सैफ अली खान के होम प्रड़क्शन फिल्म गो गोवा गॉन के फर्स स्किडूल की शूटिंग खतम हो गई है लेकिन अभी तक सैफ ने इस फिल्म के लिए अपने डेट्स कनफर्म नहीं किये है क्योंकि सैफ, रेस्टू, एजेंट्स बिनोद और कॉक्टेल की शूटिंग में काफी बिजी है शारुखान रीसेंटली गोवा में हुए इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिबल अफ इंडिया को अटेंट करने गए जहां उनकी मुलाकात हॉलिवुड अक्टर्स हेदर ग्रहाम से हुई और कहा जाता है कि शारुख ने उन्हें अपनी अगली फिल्म में काम करने का ओफर दिया है एक सिंगिंग रियालिटी शो को जच करने के बाद अब रिनोंट लिरिसिस्ट जाविद अख्तर फिर एक बार टेलिविजन पर अपनी किसमत आजमाएंगे इस बार वो एक टीवी शो होस्ट करेंगे जिसमें वो बॉलिवुड के लेजंस के बारे में बाते करने वाले हैं